काउंटिंग रूम की तैयारियां पूरी हो गई हैं सूरत महानगर पालिका के चुनाओ के बाद जो वोटिंग की प्रक्रिया होने वाली है उसकी तैयारिया यहां लगभग पूरी हो गई है आप देख सकते हैं कि यहां पर गिंती की जाएगी जो चुनाओ हुए थे सूरत मह सूरत महानगर पालिका के यहां इसी तरह के कमरों में वोटिंग होगी इस समय हम लोग गांधी इंजिनिरिंग कॉलेज में हैं इसी तरह की तैयारी S.V.N.I.T. में भी की जा रही है आप देख सकते हैं कि यहीं टेबल पे जो मत दाताओं ने अपने कीमती वोट दिये थे उन सी पार्टी बहुमत लेकर सूरत महानगर पालिका में सत्ता में आती है खास करके जब सूरत महानगर पालिका के 29 वाड की चर्चा होती है तो 45 ऐसी सीटे हैं जहां पर पाटीदार पावर देखने में मिला था खास करके जब इन विस्तारों की बात की जाए तो भाजपा के दिगज नेता वहाँ पर प्रचार करने नहीं पहुच पाये थे खासा नाराजगी यहाँ पर देगना मिला था 29 जो वाड है उनकी कुल 116 बैटकों में से भाजपा को पाटीदार समाज की नाराजगी के वज़े से क्या खामियाजम भुगतना पड़ेगा वो तो कल पता चले है क्योंकि 2 दिसंबर को चुनाओ के गिंटी होने वाली है मद्दान की और इसी तरह की पूरी तैयारी शुरू कर दी गई है 29 वाड के लिए इस तरह के हर एक वाड को लेकर यहाँ पर चैर टेबल वगेरा रख दिये गए हैं निरिक्षक यहाँ पर बैठेंगे और एक एक निरिक्षक जिस तरह से एक-एक EVM मशीन खुलेगा उस पर उनकी पहनी नजर होगी आप देख सकते हैं कि किस तरह से यहाँ पर उमीदवार के नाम भी लिखे जा रहे हैं इस समय यह वाड नंबर 26 यानि की डिंडोली दक्षिन के जितने भी उमीदवार हैं उनके नाम यह पर लिखे जा रहे हैं फिर राउंड की जिस तरह से एक-एक बैलेट बॉक्स खुलेगा EVM मशीन खुलेगी उसके एक-एक आकड़े यहाँ पर कल लिखे जाएंगे और हम आपको बता दे कि चंद घंटों में पता चल जाएगा कि सूरत महानगर पालिका में कौन सी में कल पता चल जाएगा कि पाटीदारों ने अपना पावर वाला मत किसे दिया है और सूरत महानगर पालिका में कौन सी पार्टी जीत कर आ रही है श्वेता सिंग खबर छे सूरत